अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel meragharmerijannat। तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो ये है सेकंड डे और मॉर्निंग 4:30 को हम उठ गए थे फजर के लिए। और यहाँ पे देखिए जैसे ही हम बाहर निकले, मेरे शौहर ने पहले चाय पी क्योंकि चाय उनको बहुत ज़्यादा पसंद है, और फिर हम आ गए दरगाह में। तो ये जो है ना मॉर्निंग का पुरसुकून माहौल आप देख सकते हैं कि चहल पहल भी है, लोग भी है, लेकिन एक अजीब सी खामोशी है, सुकून है। तो बहुत प्यारा मंज़र लगता है मुझको। चिड़िया की चहचहाहट और ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी और बस यहीं से हम गुज़र रहे थे सहन में से। और यहीं पर है एक बड़ा सा वज़ू खाना और काफ़ी तादाद में ना यहाँ पे देखिए जेंट्स वज़ू कर रहे हैं। और बस यहाँ से जो है ना मेरे शौहर चले गए मस्जिद में और मैं चल दी नमाज के लिए वहाँ पर जहाँ पे होते हैं औरतों का एहतमाम। तो ये है बाब जन्नत जो जिसका दरवाज़ा जो है ना साल में 2 मरतबा ही ओपन किया जाता है। तो यहाँ से मैं डायरेक्टली चले गई वज़ू खाने की तरफ। यहाँ पे औरतों के लिए एहतमाम होता है। और फिर मैं आ गई लेडीज़ के सेक्शन में जहाँ पे लेडीज़ की नमाज़ पढ़ने का एहतमाम होता है। तो यहाँ पे हमने नमाज़ अदा की बहुत अच्छे से, यासीन शरीफ वगैरह सब पढ़ने के बाद मैं कुछ देर जो है ना यहाँ पर बैठ गई थी क्योंकि अभी मेरे शौहर नहीं आए थे। आ, तो यहाँ बैठकर मैं इंतज़ार कर रही थी और यही मैंने रिकॉर्ड किया है कि देखिए कितना अच्छा लगता है सुकून भरा माहौल। तो बस वहाँ से हम निकले थे तो किसी ने बताया कि यहाँ पे लंगर खाना है, जो गरीब नवाज़ के टाइम से जो ख्वाजा गरीब नवाज़ लंगर बनाया करते थे और गरीबों में तकसीम किया करते थे, वो यहाँ पर है। और ये गेट नंबर 1 और 2 के बिल्कुल सामने है। यह हमको अभी पता चला, लेकिन मैं ऊपर तक नहीं जा पाई क्योंकि मेरे शौहर जो है ना वो वहीं पे खड़े हो गए थे। उन्होंने कहा कि आप जाओ अंदर देख लो, तो मैं रिटर्न आ गई। किसी टाइम फिर जाऊंगी तो मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊंगी। लेकिन ये है बाहर का मंज़र और यहाँ पे बड़ी देग और छोटी देग है जो अकबर बादशाह ने उसकी बादशाहत के टाइम पे बनवाया था। तो एक देग में जो है ना अ, हमेशा लंगर बनता रहता है। तो यहाँ पर से हम निकल गए बाहर और बाहर आ गए। तो ये नाइट बाज़ार होता है जो बुलंद दरवाज़े के सामने जो है ना बिल्कुल रात के वक्त जैसे ही ये दुकानें बंद हो जाती है तो, अ, बहुत सारे ऐसे लोकल शॉप जो है लग जाती है, दुपट्टे दस्तरखान, शूज़, मोजड़ी, बहुत सारी चीज़ें होती है। लेकिन हम यहाँ से रिक्शा ले लिए थे और रिक्शा में बैठ के हम सीधा पहुँच गए अना सागर, क्योंकि हम अना सागर हमेशा से ही जाते हैं। दोपहर में जाना मुनासिब नहीं था क्योंकि काफ़ी धूप होती थी। और यहाँ पे आके हमने मछलियों के लिए खाना लिया। ये जो आटे वाली गोली होती है, मछलियाँ बहुत शौक़ से खाती है। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये था कि पानी जो था ना अना सागर में पूरी इस तरह से पत्तियों से भरा हुआ था, मछलियाँ तो बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही थी। लेकिन फिर भी जहाँ जहाँ पे पानी के अंदर गैप दिखाई दे रहा था, हमने वहाँ पर आटे की गोलियों को फेंकने की कोशिश की और वहाँ पे एक हल्की सी हलचल भी दिख रही थी, जिससे इत्मीनान था कि हाँ यहाँ पे मछलियाँ हैं तो वो ये खा लेंगी। अब ये किस तरह से और क्यों आ गया है ये इतने सारे पत्ते, कुछ समझ में नहीं आता है, क्योंकि इससे पहले मैंने कभी भी यहाँ पे नहीं देखा। आ, पहले मुझको लगा था कि ये कमल के पत, फूल के पत्ते होंगे, काई होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, ये कुछ अलग तरह के ही पत्ते थे। फिर हम वहाँ से आगे आए और हमने कबूतरों को दाना डाला। तो ये हम हमेशा से जब भी ajmer sharif जाते हैं या हम हमारे घर में भी होते हैं तो बारी बारी हम ये कोशिश करते हैं कि बेज़ुबान जो जानवर होते हैं ना, उनको लिए भी हम कभी ना कभी कुछ ना कुछ दाने वगैरह डालते रहें, क्योंकि इनकी जो दुआ होती है ना वो बहुत ज़्यादा मकबूल होती है, कबूल होती है। तो इनको दाना ज़रूर डालिए। अगर आपके आसपास भी ऐसे कोई कबूतर खाना होगा तो ज़रूर आप दाना डालने की कोशिश कीजिए। फिर वहाँ से मेरे शौहर ने रिक्शे वाले से कहा कि हमको बस ऐसे ही अना सागर के एतराफ़ में एक राउंड लगा दो और फिर हमको दरगाह पे छोड़ देना। तो ये हम वही राउंड लगा रहे थे, बस रिक्शा में बैठ के ही नज़ारा देख रहे थे। और अब बज रहे थे सेवन, सात बज रहे थे, लेकिन आप देख सकते हो कि सूरज जो है वो निकल आया था। और यहाँ पे हमने देखा सेवन वंडर। तो सुबह का टाइम था तो हमने सोचा कि शाम में ज़रूर हम यहाँ पे आएंगे। तो मेरी जो अगली वीडियो है ना वो आपको इवनिंग की मिलेगी और उसमें मैं दो जगह की सैर आपको करवाने वाली हूँ। I hope कि आज का मेरा छोटा सा व्लॉग आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। तो फिर मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में बहुत जल्द। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।